हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप लोग? तो आज हम डिस्कस करने वाले हैं PlasticParkScheme के बारे में। तो recently ministry of chemical and fertiliser ने जो PlasticParkScheme के हिसाब से भारत में 10 प्लास्टिक पार्क जो है इसकी अप्रूवल दे दिया है यहाँ पे। तो यहाँ पे डिस्कस करेंगे ये बेसिकली प्लास्टिक पार्क है क्या, प्लास्टिक्स की जो मेन यूजेस क्या होती है यहाँ पे, इसके बारे में डिस्कस करेंगे। प्लास्टिक वेस्ट जो होती है उसके एक्सपोर्ट में भारत की रैंकिंग क्या है, इसके बारे में डिस्कस करेंगे। और प्लास्टिक टेक्नोलॉजी को कैसे इंप्रूव किया जाता है यहाँ पे, इंडिया में इसकी स्टेटस कैसा है यहाँ पे, और इसकी जो एनवायरमेंटल इंपैक्ट कैसा हो सकता है इसके बारे में भी डिस्कस करेंगे। तो बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो है, तो इस वीडियो को एंड तक बिल्कुल देखते रहिएगा। और इससे पहले अगर आप लोगों ने हमारे चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसको प्लीज सब्सक्राइब कर लीजिए, ताकि आने वाले ऐसे ही वीडियोस के नोटिफिकेशन इसी तरह आपको मिलते रहे। और इस वीडियो का जो नोट है आपको हमारे वेबसाइट में फ्री ऑफ कॉस्ट मिल जाएगी। नीचे डिस्क्रिप्शन में मैंने वेबसाइट का लिंक दे दिया है, वहां से आप उसको फॉलो कर सकते हैं। तो चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं। तो recently ministry of chemical and fertilisers ने अप्रूव किया है कि भारत में जो है 10 PlasticParkScheme के अंदर 10 प्लास्टिक पार्क्स जो है ये सेटअप किए जाएंगे। तो ये स्कीम एक्चुअली लॉन्च किया गया था नवंबर 2019 में, लेकिन इसकी अप्रूवल जो है रिसेंटली दी गई है। तो 7 अलग-अलग भारत के राज्य जैसे कि मध्य प्रदेश, आसाम, तमिलनाडु, उड़ीसा, झारखंड, छत्तीसगढ़ और उत्तराखंड में ये प्लास्टिक पार्क्स जो है सेटअप किया जाएगा। तो प्लास्टिक पार्क्स मतलब यहाँ पे क्या बोला गया है कि एक ऐसा प्लास्टिक का पार्क नहीं, एक एरिया है यहाँ पे, जिस एरिया में यहाँ पे प्लास्टिक से रिलेटेड इंडस्ट्रीज को सेटअप किया जाएगा। अभी देखिए प्लास्टिक की यूजेस बहुत जगह पे होते हैं। अगर हम लोग अपने रोजमर्रा की जिंदगी में भी देखेंगे कि टूथब्रश से लेके अगर शुरुआत होती है सुबह जब उठ के हम ब्रश करते हैं, प्रेशर कुकर के हैंडल से लेके यहाँ पे प्लास्टिक की बॉटल से लेके जो भी यहाँ पे फूड आइटम्स हम लोग रखते हैं प्लास्टिक के कंटेनर्स में रखते हैं। तो यहाँ पे ये तो छोड़ दीजिए, इवन, अ, अगर हेल्थ केयर इंडस्ट्री में हो गई, यहाँ पे वाटर मैनेजमेंट इंडस्ट्रीज में जो स्टोरेज टैंक्स होती है यहाँ पे, देन ऑटोमोबाइल इंडस्ट्रीज में हो गई, मैन्युफैक्चरिंग इंडस्ट्रीज में हो गई, यहाँ पे बहुत जगह प्लास्टिक्स की यूज होती है। तो ये जो 10, अ, प्लास्टिक पार्क्स, अ, के इसके बारे में बात किया गया है, 6 जो है ऑलरेडी इंप्लीमेंट किए जा चुके हैं और 4 जो है यहाँ पे अंडरवे है। तो यहाँ पे गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने बोला है कि हर प्रोजेक्ट में जो है 40 करोड़ की इन्वेस्टमेंट होगी। तो यहाँ पे 40 करोड़ में से 50% जो है यहाँ पे सेंट्रल गवर्नमेंट देगी और 50% जो है यहाँ पे स्टेट गवर्नमेंट देगी। तो ये मेन न्यूज है। तो थोड़ा सा अगर हम लोग यहाँ पे बैकग्राउंड के बारे में भी देखेंगे कि प्लास्टिक वेस्ट को जो अलग-अलग जगह से जो अलग-अलग देश जो है एक्सपोर्ट करती है, तो इंडिया की यहाँ पे जो शेयर है काफी नीचे है। पूरे दुनिया में अगर यूएसडी 1 ट्रिलियन जो है ग्लोबल प्लास्टिक की जो, एक्सपोर्ट की जाती है तो उसमें भारत की जो कंट्रीब्यूशन है सिर्फ वन परसेंट है यहाँ पे। तो इंडिया की जो प्लास्टिक इंडस्ट्रीज है बहुत ही फ्रेगमेंटेड वे से स्कैटर्ड है यहाँ पे। अलग अलग जगह पे आपको देखे जाएँगे छोटे छोटे जो प्लास्टिक इंडस्ट्रीज है, कुछ ही लोग काम करते हैं या मिडिल साइज के इंडस्ट्रीज होती है। तो क्या किया जाता है वहाँ पे जो प्लास्टिक वेस्ट है, ये प्लास्टिक वेस्ट को उन लोग कलेक्ट करते हैं, उसको पिघलाते हैं, फिर वहाँ से पेपर बैग निकालते हैं। तो क्या होती है, इससे जो प्लास्टिक बनती है क्वालिटी बहुत खराब होती है, या मिडिल साइज के जो होती है उन लोग थोड़ी सी हैवी अमाउंट में वो करेंगे, लेकिन क्वालिटी के ऊपर यहाँ पे नजर नहीं दिया जाता है। जो यहाँ पे मेन रॉ मटेरियल है, पॉलीमर जो बोलते हैं इसको, मेन रॉ मटेरियल प्लास्टिक्स की, तो इसको भी यहाँ पे जो है कल्चर करने का एक यहाँ पे पार्ट प्लास्टिक्स इंडस्ट्री की ही होती है। तो यहाँ पे बात किया गया है कि मेन क्लस्टर अप्रोच के हिसाब से, यानी कि एक सेटअप हो गई, यहाँ पे एक डिपार्टमेंट हो गई जो यहाँ पे पॉलीमर को एक्सट्रैक्ट करेगी। तो जो प्रोसेसेबल पॉलीमर्स होगी यहाँ पे, उस प्रोसेसेबल पॉलीमर्स को यहाँ पे जो है प्लास्टिक्स जो है यहाँ पे गुड क्वालिटी ऑफ प्लास्टिक्स में यहाँ पे कन्वर्ट किए जाएँगे। तो अगर हम लोग थोड़ा सा यहाँ पे नजर डालेंगे कौन से देश कितने प्लास्टिक्स वेस्ट जो है इंपोर्ट या एक्सपोर्ट करते हैं 2019 के हिसाब से, तो देख सकते हैं सबसे ज्यादा जो है जापान नंबर वन पे है, then Germany, USA, France, Italy, बहुत सारे जो यूरोपियन कंट्रीज इसमें आगे है। लेकिन नेट इंपोर्टर्स में देखिए भारत जो है यहाँ पे काफी ज्यादा भारत को जो है इंपोर्ट करना पड़ता है, तो इससे क्या होती है कि खर्चे भी होती है बहुत ज्यादा यहाँ पे। तो थोड़ा सा यहाँ पे अगर मेन ऑब्जेक्टिव, जैसे कि हम लोगों ने डिस्कस किया अभी कि मेन यहाँ पे इंग्रेडिएंट होती है पॉलीमर, तो यहाँ पे एक बात की गई है कि पॉलीमर एब्जॉर्प्शन कैपेसिटी, यानी कि पॉलीमर को यहाँ पे जो है इसकी जो है इसकी जो है एक्सट्रैक्शन करनी पड़ेगी अलग-अलग यहाँ पे जो है मॉडर्न टेक्निक से, उसके लिए यहाँ पे रिसर्च की जरूरत होती है, डेवलपमेंट की जरूरत होती है। यहाँ पे सीपेट का नाम आप लोगों ने डेफिनेटली सुना होगा, तो सीपेट यहाँ पे जो है आंध्र प्रदेश में जो है यहाँ पे CIPET, Central Institute of Petroleum and Engineering Technology, तो यहाँ पे जो है प्लास्टिक इंजीनियरिंग से रिलेटेड जो है जो कोर्सेस होती है यहाँ पे डिप्लोमा या डिग्री की ट्रेनिंग दी जाती है। तो यहाँ पे मेन जो चीज है कि प्लास्टिक इंजीनियरिंग को कैसे डेवलप किया जाए, जो यहाँ पे पूरे जगह पे इंपॉर्टेंट होती है। हर चीजों की यहाँ पे ऑल्टरनेटिव हो गई, यहाँ पे कॉफी कप जो है यहाँ पे पेपर कप की यूज कर सकते हैं आप लोग, अलग अलग जो ऑल्टरनेटिव यूज कर सकते हैं, जो पेपर बैग्स यूज कर सकते हैं, बैम्बो के प्रोडक्ट से जो बैम्बो के पल्प से बने हुए बॉटल्स यूज कर सकते हैं, लेकिन प्लास्टिक्स की यूज को हम लोग कभी भी जो है नकार नहीं सकते। इनफैक्ट जो यूनियन मिनिस्टर है नितिन गडकरी, जो उन्होंने एक सुझाव भी दिया था लास्ट ईयर कि जो भी प्लास्टिक वेस्ट होते हैं तो वो हम लोग जो है रोड कंस्ट्रक्शन में भी यूज कर सकते हैं, जिससे क्या होगा यहाँ पे पर्यावरण को कोई क्षति भी नहीं पहुंचेगी और यहाँ पे एनवायरमेंटल पोल्यूशन भी नहीं होगी। तो यहाँ पे प्लास्टिक इंडस्ट्रीज को जो है दो पार्ट में हम लोग जो है इसको डिवाइड कर सकते हैं। एक हो गई यहाँ पे जो अपस्ट्रीम और दूसरी हो गई डाउनस्ट्रीम। तो अपस्ट्रीम क्या होती है, यहाँ पे जो मैन्युफैक्चरिंग ऑफ पॉलीमर्स, जो यहाँ पे मेन रॉ मटेरियल्स हो गई उसकी मैन्युफैक्चरिंग अलग-अलग सोर्सेज से उसकी क्वालिटी पॉलीमर्स को मैन्युफैक्चरिंग किया जा सकता है, तो उसको बोल सकते हैं अपस्ट्रीम। और डाउनस्ट्रीम मतलब जो प्रोसेसेबल पॉलीमर्स है उसको एक एंड प्लास्टिक प्रोडक्ट्स में कन्वर्ट करना। तो इसके भी अलग-अलग सेटअप्स होंगे, यहाँ पे प्लास्टिक्स तो बन जाएगी, फिर उसको मोल्ड करके अलग-अलग शेप्स में अलग-अलग प्रोडक्ट्स में डिजाइन करना, क्वालिटी चेकिंग, तो काफी सारे यहाँ पे पार्ट्स होते हैं जो एक प्लास्टिक इंडस्ट्रीज में यहाँ पे सेटअप किया जाएगा इस प्रोसेस से। तो अगर हम लोग यहाँ पे देखेंगे कि मेन चैलेंजेस क्या है, तो देखिए इंडिया में सिर्फ 60% जो प्लास्टिक वेस्ट होती है ये रिसाइकल होती है, क्योंकि हम लोग क्या करते हैं प्लास्टिक वेस्ट जो है, जो भी पैकेट्स हो गई यहाँ पे, जो भी अनयूजेबल होती है क्रस्ट, हम लोग उसको क्रश करते हैं और फेंक देते हैं यहाँ पे। लेकिन अगर आप देखेंगे डेवलप कंट्रीज में तो वहां पे आप अगर आप देखेंगे हर घरों में, हर एरियाज में यहाँ पे अलग-अलग कलर के आपको बिन दिखाई देंगे। अगर मूवीज में भी आपने देखा होगा तो जो भी प्रोडक्ट्स है उस प्रोडक्ट जैसे कि बायोडिग्रेडेबल प्रोडक्ट्स हो गए, यहाँ पे ग्रीन कलर के एक बिन में रखा जाता है, जो भी यहाँ पे रेड कलर का बिन होते हैं यहाँ पे प्रोसेसेबल प्रोडक्ट्स रखे जाते हैं यहाँ पे, और जो भी ब्लू कलर के बिन्स होते हैं प्लास्टिक जैसे प्रोडक्ट रखे जाते हैं ताकि इजीली उसको जो है रिसाइकल किया जा सकता है। तो इसके लिए हम लोग सिटीजन्स को भी यहाँ पे अवेयर होनी पड़ेगी, कहीं भी, भी प्लास्टिक जो है हम लोग यहाँ पे फेंक नहीं सकते हैं। दूसरा यहाँ पे है सेग्रीगेशन और री एग्रीगेशन ऑफ प्लास्टिक वेस्ट, ताकि यहाँ पे जो है प्लास्टिक वेस्ट का मेन यहाँ पे यूज किया जा सके, उसको एक प्रॉफिटेबल एंड प्रोडक्ट के हिसाब से यूज किया जा सके, क्योंकि प्लास्टिक जो है ये एनवायरनमेंट को बहुत क्षति पहुंचाते हैं। सिंपल सा एक प्लास्टिक बैग या एक प्लास्टिक की बोतल भी अगर हम लोग फेंक देंगे, अगर वो मान लीजिए कि किसी रिवर में फेंक दिया, फिर रिवर से जाके वो समंदर में गई, तो लगभग 500 से लेके 1000 साल लग जाएगी उसको डीकंपोज होने में। तब तक क्या होगा, इन प्लास्टिक्स के यहाँ पे टुकड़े टुकड़े हो जाएंगे और जो एक्वेटिक एनिमल्स है उनको यहाँ पे बहुत प्रॉब्लम्स हो सकती है और इससे क्या हो सकती है, इकोलॉजिकल बैलेंस में उसका इफेक्ट हो सकती है। तो मेन यहाँ पे बात की गई है कि अपग्रेडिंग क्वालिटी एंड डाइवर्सिफिकेशन, जो भी प्रोडक्ट्स हो गई यहाँ पे, ऐसा नहीं कि सिर्फ वेस्ट प्रोडक्ट से यहाँ पे उसको पिघला के बना दिया तो उसकी जो इफेक्ट बहुत ही हार्मफुल हो सकती है। और भारत ने यहाँ पे बोला है कि सिंगल यूज प्लास्टिक, यानी कि जो प्लास्टिक बैग्स हो गई, यहाँ पे प्लास्टिक के कप्स हो गई, बॉटल्स हो गई, तो ये सब जो है उसको खत्म किया जाएगा 2022 तक। तो प्लास्टिक्स की यूज उसी जगह पे होगी जो हम लोग ज्यादातर जनरली यूज नहीं करते, लेकिन इंडस्ट्री सेक्टर में हो गई, रोड कंस्ट्रक्शन में हो गई, बहुत सारे ऐसे जगहों पे उसकी यूज की जाएगी एक प्रॉफिटेबल तरीके से, ताकि उसकी क्वालिटी भी यहाँ पे खराब ना हो। तो गवर्नमेंट को यहाँ पे जो है national plastic and packaging industry development policy जो 2019 में जो है इसको ड्राफ्ट किया गया था, तो उसके ऊपर भी यहाँ पे काम करना होगा। ऐसे जो छोटे मोटे जो टाइनी इंडस्ट्रीज है जो प्लास्टिक्स को पिघला के यहाँ पे जो है हार्मफुल प्लास्टिक्स के बैग क्रिएट करते हैं। अक्सर आपने देखा होगा जो ब्लैक कलर के जो बैग होते हैं वो पॉलीथीन जो होती है हम लोग ज्यादातर यूज करते हैं क्योंकि बहुत ही लाइट होती है, इजीली इसको एक्सेस किया जा सकता है, सिंगल यूज, तो इसको जो है रोकना पड़ेगा, ये बहुत ही ज्यादा हार्मफुल है। तो ये था हम लोग का complete analysis regarding the PlasticParkScheme, in and out कोशिश किया है यहाँ पे डिस्कस करने के लिए सभी एंगल से। तो ऐसे क्वेश्चंस जो है आपको पूछा जा सकता है आपको टेस्ट करने के लिए, या फिर जो ऐसे पेपर होता है ऐसे पेपर में भी ऐसे टॉपिक्स को आप रिलेट कर सकते हैं। तो आशा करते हैं इससे आपको बहुत कुछ चीजें सीखने को मिला होगा। और ये वीडियो अगर आप लोगों को अच्छा लगा इसको प्लीज Like कीजिए, इसको Subscribe कीजिए, इसको Share कर दीजिए, क्योंकि ऐसे वीडियोस बनाने के लिए हम लोग को बहुत ज्यादा मेहनत और रिसर्च की जरूरत होती है और आप लोग का सपोर्ट हम लोग को बहुत ज्यादा इंस्पायर करता है और भी हार्ड वर्क करने के लिए। तो आज के लिए बस इतना ही, देखते रहिए Studyrise, take care, thank you and जय हिंद।